आज की इस वीडियो में आपको मैं बताने वाला हूं कि wazirx में अकाउंट कैसे बनाते हैं और इसमें अपनी kyc verification किस तरह से कंप्लीट करते हैं, साथ ही साथ इसमें अपना बैंक अकाउंट कैसे वेरीफाई करेंगे, ये सब डिटेल से आपको मैं स्टेप बाय स्टेप इस वीडियो में बताने वाला हूं। दोस्तों, इंडिया में बिटकॉइन और क्रिप्टो करेंसी बाय और सेल करने के लिए wazirx सबसे बेस्ट ऑप्शन माना जाता है। बिटकॉइन और क्रिप्टो करेंसी में ट्रेडिंग करने के लिए पहले आपका इसमें एक अकाउंट होना चाहिए। सो आज की इस वीडियो में आपको मैं wazirx में अकाउंट ओपन करने से लेकर kyc verification करने तक का कंप्लीट प्रोसेस दिखाने वाला हूं। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखें और अगर आपने अभी तक मेरे YouTube channel tech with UF को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबाकर ऑल पर टिक कर दें ताकि आने वाले इसी तरह की इंफॉर्मेटिव वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। इसके अलावा लेटेस्ट अपडेट और कैशबैक ऑफर के लिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं। टेलीग्राम चैनल का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों, आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको wazirx एप्लीकेशन का डाउनलोड लिंक मिल जाएगा। उस पर क्लिक करके पहले अपने मोबाइल में wazirx एप्लीकेशन को इंस्टॉल कर लेंगे। इंस्टॉल करने के बाद इसे ओपन करेंगे तो कुछ इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा। ऊपर यहाँ प्रोफाइल वाले आइकन पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो सबसे ऊपर एक लॉगिन का और दूसरा साइन अप का ऑप्शन मिलेगा। wazirx में अकाउंट क्रिएट करने के लिए सिंपली साइन अप के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। आपके सामने ये पेज ओपन होगा। यहाँ पर अपना ईमेल आईडी डालेंगे। उसके बाद wazirx account के लिए अपना एक पासवर्ड यहाँ सेट करेंगे। नीचे दोबारा से अपने पासवर्ड को कंफर्म करेंगे। रेफरल कोड में आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में कोड मिल जाएगा, उसे यहाँ डाल देंगे। उसके बाद टर्म्स एंड कंडीशंस को एग्री करके साइन अप पर क्लिक कर देंगे। साइन अप पर क्लिक करते ही कुछ देर यहाँ पर प्रोसेस लेगा और उसके बाद wazirx की तरफ से आपके ईमेल एड्रेस पर एक वेरिफिकेशन ईमेल सेंड किया जाएगा। तो जो ईमेल एड्रेस आप यहाँ डालेंगे उस ईमेल को जैसे ही ओपन करेंगे तो wazirx की तरफ से इस तरह का एक मेल आपको रिसीव होगा। इसे ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद यहाँ वेरीफाई ईमेल वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ किसी भी इंटरनेट ब्राउज़र को सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद आपका ईमेल आईडी सक्सेसफुली वेरीफाई हो जाएगा। ईमेल वेरीफाई होने के बाद आप अपने एप्लीकेशन में बैक आ जाएंगे।
बैक आते ही नेक्स्ट स्टेप है सिक्योरिटी का। ये आपके wazirx account के लिए एडिशनल सिक्योरिटी है। जब भी आप wazirx में लॉगिन करेंगे या विड्रॉ करेंगे तभी सिक्योरिटी का यूज़ होगा। इसके लिए आपको यहाँ पर दो ऑप्शन देखने को मिलेगा, पहला ऑथेंटिकेटर ऐप का और दूसरा मोबाइल एसएमएस का। मैं यहाँ पर मोबाइल एसएमएस का ऑप्शन सिलेक्ट कर लेता हूँ। नेक्स्ट पेज पर आपको अपना मोबाइल नंबर इंटर करके सेंड ओटीपी के ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा, उसे यहाँ इंटर करके नेक्स्ट पर क्लिक कर देंगे। मोबाइल नंबर वेरीफाई करते ही सिक्योरिटी सेटिंग सक्सेसफुली अपडेट हो जाएगी। अब जब भी wazirx में आप लॉगिन करेंगे या विड्रॉ करेंगे तो पहले आपके मोबाइल नंबर पे ओटीपी आएगा, उसके बाद ही आप आगे का प्रोसेस कर सकते हैं। यहाँ इसे ओके कर देंगे। अब लास्ट स्टेप में आपको अपनी KYC कंप्लीट करनी होगी। कंट्री और type of KYC by default यहाँ पर सिलेक्ट रहेगा। अगर आप KYC कंप्लीट नहीं करते हैं तो wazirx में सिर्फ आप डिपॉजिट और ट्रेड कर सकते हैं। विड्रॉल या P2P trade करने के लिए आपको KYC कंप्लीट करनी होगी। KYC कंप्लीट करने के लिए सिंपली यहाँ कंप्लीट KYC के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह से एक पेज ओपन हो जाएगा। सबसे पहले पर्सनल इन्फो में आप अपना फर्स्ट नेम, मिडिल नेम और उसके बाद लास्ट नेम डालेंगे। उसके बाद अपनी डेट ऑफ बर्थ यहाँ डालेंगे। एड्रेस वाले सेक्शन में अपना पूरा एड्रेस इंटर करेंगे। उसके बाद यहाँ से अपना स्टेट सेलेक्ट करेंगे। स्टेट सेलेक्ट करने के बाद अपने सिटी का नाम यहाँ इंटर करेंगे। उसके बाद यहाँ अपना पिन या जिप कोड डालेंगे। यहाँ अपना पैन नंबर इंटर करेंगे। दोबारा से अपने पैन नंबर को यहाँ कंफर्म करेंगे। पैन नंबर कंफर्म करने के बाद आपको अपने पैन कार्ड के फ्रंट साइड का फ़ोटो यहाँ अपलोड वाले आइकन पर क्लिक करके अपलोड कर देना है। उसके बाद डॉक्यूमेंट टाइप में आप आधार, पासपोर्ट या ड्राइविंग लाइसेंस, इन तीनों में से किसी एक को सिलेक्ट कर लेंगे। मैं यहाँ पर आधार सिलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद अपना आधार नंबर यहाँ इंटर करेंगे। नीचे दोबारा से अपने आधार नंबर को कंफर्म करेंगे। आधार नंबर कंफर्म करने के बाद पहले आपको अपने आधार कार्ड के फ्रंट साइड का फ़ोटो अपलोड करना होगा। जो भी डॉक्यूमेंट आप अपलोड करेंगे वो JPEG या PNG फॉर्मेट में होना चाहिए। उसके बाद अपने डॉक्यूमेंट के बैक साइड का फ़ोटो अपलोड कर देना है। एग्जाम्पल के तौर पे यहाँ पर आपको बताया भी गया है कि किस तरह से डॉक्यूमेंट अपलोड करना है। उसके बाद जो डॉक्यूमेंट आप अपलोड करेंगे उसे अपने हाथ में इस तरह से दिखाते हुए एक सेल्फी फ़ोटो क्लिक करके रख लेना है, जिस तरह से यहाँ इमेज में दिखाया गया है। उसके बाद उस फोटो को यहाँ अपलोड वाले आइकन पर क्लिक करके अपलोड कर देना है। सभी डिटेल्स को अच्छी तरह से फिलअप करने के बाद और डॉक्यूमेंट वगैरह अपलोड करने के बाद नीचे सबमिट फॉर वेरिफिकेशन पर क्लिक कर देंगे।
सबमिट पर क्लिक करते ही आपकी KYC डिटेल्स रिसीव हो जाएगी। जनरली कुछ ही मिनटों के अंदर KYC verification सक्सेसफुली कंप्लीट हो जाती है और ज़्यादा से ज़्यादा दो से तीन दिन भी लग सकते हैं। जैसे ही आपकी KYC verification कंप्लीट हो जाती है तो आपके रजिस्टर्ड ईमेल एड्रेस पर wazirx की तरफ से इसका एक मेल भी आपको रिसीव हो जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ ही मिनटों में हमारा wazirx account अप्रूव्ड हो गया है। सिंपली यहाँ स्टार्ट ट्रेडिंग के ऑप्शन पर क्लिक करके आप wazirx के अंदर बिटकॉइन या क्रिप्टो करेंसी में ट्रेड कर सकते हैं। लेकिन wazirx में किसी भी कॉइन को बाई या सेल करने से पहले आपको इसमें अपना एक बैंक अकाउंट ऐड करना होगा, क्योंकि जो भी बैंक अकाउंट आप इसमें ऐड करेंगे उसी बैंक अकाउंट में आप कॉइन सेल करके अपने पैसे विड्रॉ कर पाएंगे। तो इसके लिए सिंपली ऊपर यहाँ प्रोफाइल वाले आइकन पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको बैंकिंग एंड पेमेंट ऑप्शंस पर क्लिक करना है। जैसे ही इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके का पेज ओपन होगा। यहाँ पर आप दो तरह से अपना बैंक अकाउंट इसमें ऐड कर सकते हैं। पहला अपने बैंक अकाउंट की डिटेल्स डालकर और दूसरा यूपीआई आईडी डालकर भी आप इसमें अपना बैंक अकाउंट ऐड कर सकते हैं। चलिए यहाँ पर हम अपने बैंक अकाउंट की डिटेल्स डालकर इसमें अपना बैंक अकाउंट ऐड कर लेते हैं। सबसे पहले यहाँ पर अपना नाम डालेंगे, उसके बाद अपने बैंक अकाउंट का नंबर यहाँ इंटर करेंगे, नीचे दोबारा से अपने अकाउंट नंबर को कंफर्म करेंगे, उसके बाद अपना आईएफएससी कोड यहाँ इंटर करेंगे। Account type by default select रहेगा। बैंक डिटेल्स इंटर करने के बाद नीचे सबमिट के ऑप्शन पर क्लिक कर देंगे। जैसे ही सबमिट पर क्लिक करेंगे तो फाइनल कंफर्मेशन का एक मैसेज पॉपअप होगा। सिंपली यहाँ यस सेव it पर क्लिक कर देंगे। उसके बाद टू फैक्टर ऑथेंटिकेशन के लिए आपके मोबाइल नंबर पे एक ओटीपी सेंड किया जाएगा। उस ओटीपी को यहाँ डालकर ऑथेंटिकेट पर क्लिक कर देंगे। जैसे ही ऑथेंटिकेट पर क्लिक करेंगे तो आपका बैंक अकाउंट वेरिफिकेशन के लिए प्रोग्रेस में चला जाएगा और कुछ ही घंटों के अंदर आपका बैंक अकाउंट सक्सेसफुली वेरीफाई हो जाएगा और आपका बैंक अकाउंट इसमें ऐड हो जाएगा। उसके बाद बैंकिंग एंड पेमेंट ऑप्शंस में जाएंगे तो इस तरह से आपका बैंक अकाउंट वेरीफाइड लिखा हुआ देखने को मिलेगा। तो दोस्तों, इस तरह से आप wazirx में अपना अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं और अपने अकाउंट की KYC कंप्लीट करने के बाद इसमें अपना बैंक अकाउंट ऐड कर सकते हैं। उम्मीद है आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर करें।